Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे OMALIZUMAB INJECTION के बारे में और जानेंगे उसके BASIC USE के बारे में, SIDE EFFECT, contraindication, precautions और उसके DOSE वगैरह के बारे में। फिर जानेंगे कि ये इंजेक्शन कौन से ROUTE से दिया जाता है। तो डिटेल स्टडी करते हैं OMALIZUMAB INJECTION की ये VIDEO LECTURE के अंदर। तो expert LECTURE BY AMAR sir, ASSISTANT PROFESSOR and FOUNDER of PHARMAROCKS. Thank you for being one lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए STUDY MATERIAL, TEST SERIES, VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड करें Android application Google Play Store पर से। iPhone यूज़र है तो ऐप स्टोर पर से डाउनलोड करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब समझिए कि OMALIZUMAB INJECTION सबसे पहले तो क्या है। तो Omalizumab sold under the brand name call Xolair, ये उसका ब्रांड नेम आप देख सकते हैं। Xolair ब्रांड नेम से ये जो है वो सेल होता है and it is a medication originally design to reduce the sensitivity to allergens. ये खास समझिए कि जब आपको कोई एलर्जी होती है और एलर्जी के कारण जो एलर्जिक रिएक्शंस अलग अलग होती है तो उसकी सेंसिटिविटी को रिड्यूस करने के लिए ये इंजेक्शन जो है वो डिज़ाइन किया गया था। तो ये सबसे पहला इम्पोर्टेंट पिन पॉइंट है आपके लिए। और ये जो इंजेक्शन है उसके जो मैन्युफैक्चर हम देखें तो दैट इज़ ए नोवार्टिस। तो नोवार्टिस जो है वो ये इंजेक्शन को मैन्युफैक्चर करती है under the brand name Xolair और ये Subcutaneous injection कहा जाता है। एंड इसके जो वायल्स होते हैं वो यूजुअली सिंगल यूज़ होते हैं, इसलिए देखो यहाँ पे 150 मिलीग्राम और उसके ऊपर लिखा हुआ है कि single use vial. And it is typically prescribe to treat severe allergic asthma. ये खास समझिए, अस्थमा की तो ट्रीटमेंट है बट कैसा अस्थमा, सीवियर एलर्जिक अस्थमा की, ऐसा अस्थमा की जो कोई भी दूसरे एंटी अस्थमेटिक मेडिकेशन से ट्रीट नहीं हो रहा, which does not respond to high doses of corticosteroid and less widely for chronic spontaneous urticaria. तो जो अर्टिकेरिया की जो स्किन रिलेटेड एक प्रॉब्लम होता है उसको भी ट्रीट करने के लिए उसको यूज़ किया जाता है, बट मेजोरिटी जो ओमेलिज़ुमैब का जो हम यूज़ देखें तो अस्थमा के ट्रीटमेंट के अंदर यूज़ होते हैं। और ऐसा अस्थमा कि जब आप सभी टाइप के एंटी अस्थमेटिक मेडिकेशंस को ट्राई कर चुके हैं फिर भी अस्थमा ठीक नहीं हो रहा, तो उसके बाद आपके पास ये लास्ट ऑप्शन रहता है OMALIZUMAB INJECTION का, कि जिससे आप फिर अस्थमा के जो अटैक्स होते हैं उसको कंट्रोल में ला सकते हैं। तो ओमेलिज़ुमैब के सबसे पहले BASIC USE जान लेते हैं। तो OMALIZUMAB INJECTION is use for the people with asthma whose symptoms are not control with inhaled steroid और अदर एंटी अस्थमेटिक ड्रग। कि जो इनहेलेशन से जो स्टेरॉइड लेते हैं आप, कि ये देखो कि इनहेलेशन से ये इनहेलर जो होता है अस्थमा का, उससे समझो कि आप मेडिकेशंस ले रहे हैं एंटी अस्थमेटिक इनहेलेशन वाले जो स्टेरॉइड्स ले दे रहे हैं, फिर भी अस्थमा समझो कि कंट्रोल में नहीं आ रहा, तो ऐसे कंडीशन में आप पेशेंट को ओमेलिजुमैब के जो इंजेक्शन्स होते हैं उससे ट्रीट कर सकते हैं। तो यहाँ पे समझिए उसका फर्स्ट BASIC USE कि decrease the number of asthma attack, asthma के अटैक्स को कम करने के लिए ओमेलिजुमैब यूज़ किया जाता है। दूसरा सडन एपिसोड्स ऑफ वीजिंग, कि जब आपको अस्थमा के दौरान जो वीजिंग वगैरह होती है कंटिन्यूस, उसको ट्रीट करने के लिए भी हम उसको यूज़ करते हैं। शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, कि ब्रीथिंग काफ़ी जब आपके शॉर्ट हो जाते हैं, ऐसे कंडीशन को भी हम ट्रीट कर सकते हैं ओमेलिजुमैब को यूज़ करके। Not only for asthma but जितने भी अलग अलग रेस्पिरेटरी ट्रैक रिलेटेड डिसीज होती है और उसके अंदर समझो कि सिम्टम्स ऐसे है कि शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ और दूसरे कोई भी मेडिकेशन काम नहीं आ रही, तो उस वक्त ओमेलिजुमैब जो है वो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन बन सकता है। फिर किसी को ट्रबल हो रही है ब्रीथिंग के अंदर, क्रोनिक स्पॉन्टेनियस अर्टिकेरिया है and trials are going on in clinical research to treat COVID nineteen patients also. तो जैसे मैंने बात की कि रेस्पिरेटरी ट्रैक रिलेटेड जितने भी अलग अलग सिम्टम्स डेवलप होते हैं, कि चाहे अस्थमा है या फिर दूसरे जितने भी रेस्पिरेटरी ट्रैक रिलेटेड श्वसन तंत्र रिलेटेड प्रॉब्लम है, और साथ में हम देख, देखते हैं कि कोविड नाइन्टीन के भी जो सिम्टम्स वगैरह होते हैं वो ये रेस्पिरेटरी ट्रैक रिलेटेड होते हैं। तो ऐसे कंडीशन में समझे कि दूसरी मेडिसिन नहीं यूज़ हो रही, काम नहीं आ रही है पेशेंट के लिए, तो उस वक्त इसके ऊपर भी ट्रायल्स जो है वो भी चल रहे हैं कि जिससे ओमेलिजुमैब को यूज़ करके वैसे पेशेंट्स को जो है वो आप ट्रीट कर सकते हैं। तो Xolair की जो उसका ब्रांड नेम है, तो Xolair belong to a class of drug call monoclonal antibody. M A B जो उसके स्पेलिंग के पीछे है उसका मतलब होता है एम फॉर मोनोक्लोनल और ए बी का मतलब होता है एंटीबॉडीज। तो monoclonal antibodies for treatment of asthma, जिसके कारण एंटी अस्थमेटिक भी उसको कहा जाता है। और समझो कि आप एंटी अस्थमेटिक मेडिकेशंस का पूरा क्लासिफिकेशन सीखोगे तो उस वक्त भी ये ओमेलिजुमैब जो है वो आपको पढ़ना पड़ता है कि omalizumab is also use as a anti asthmatic और वो मोनोक्लोनल एंटीबॉडी क्लास का मेडिकेशन है और उसका ब्रांड नेम फेमस है, that is a Xolair. So Xolair is a prescription medicine used to treat the symptoms of allergic asthma, chronic idiopathic urticaria, and Xolair may be used alone or with other medications, कि उसको आप अकेले भी यूज़ कर सकते हो या फिर दूसरे मेडिकेशंस के साथ भी यूज़ कर सकते हो। जस्ट आपको चेक करना होता है कि उनके बीच में कोई ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस ना हो।
फिर बात करें ओमेलिजुमैब की फॉर कोविड नाइन्टीन, तो omalizumab is a humanized anti immunoglobulin E antibody approval by Health Canada for the treatment of moderate and severe asthma and chronic spontaneous urticaria. तो ये तो हमने जान लिया, हेल्थ कनाडा ने भी उसको अप्रूवल किया है। And omalizumab has been shown to exhibit antiviral and anti inflammatory effect. ये खास समझिए कि जो अलग अलग रिसर्च हुई है उससे पता चला है कि ओमेलिजुमैब के पास एंटीवायरल के साथ साथ एंटी इंफ्लेमेटरी एक्शन है। Effect in virally exacerbated asthma cases that may be related to the treatment of COVID-19. तो ये जो उसके प्रॉपर्टीज हम कह सकते हैं, फार्माकोलॉजिकल एक्शंस, उसके बेनिफिट जो है वो कोविड नाइन्टीन के ट्रीटमेंट में भी ले सकते हैं कि समझो कि इस टाइप के किसी को सिम्टम्स है तो उस वक्त ये antiviral and anti inflammatory action भी आपको प्रोवाइड करेगा। तो COVID nineteen affect the upper respiratory tract like sinuses, nose and throat, and the lower respiratory tract like windpipe and lungs. Thus, antiviral and anti-inflammatory effects of omalizumab help to reduce such symptoms of patient with COVID nineteen, and it is a prescription based medication, so use under the proper medical supervision. तो ये खास ध्यान रखना है आपको कि उसकी जो प्रॉपर्टीज़ है उसके अकॉर्डिंग टू उसको यूज़ किया जा सकता है। उसके ऊपर बहुत सारे अलग अलग रिसर्च भी अभी हो रहे हैं और क्लिनिकल ट्रायल्स भी हो रहे हैं उसके ऊपर कि ओमेलिजुमैब को किस तरह से प्रॉपर जो है वो यूज़ किया जाए और उसके क्या आउटकम्स वगैरह मिलेंगे। सो, इंडिया की अब हम बात करें तो omalizumab has been approval by Drug Controller General of India की, जिसको डीसीजीआई जो हम कहते हैं, in twenty thirteen for the treatment of urticaria. Omalizumab a humanized monoclonal antibody, कि जो ह्यूमनाइज हम कहते हैं मोनोक्लोनल एंटीबॉडी कि जो अस्थमा के ट्रीटमेंट में यूज़ किया जाता है और against the constant region of the immunoglobulin molecule was launched almost two decades ago for the treatment of severe allergic asthma. कि बहुत सालों से एटलीस्ट लास्ट टू डिकेज से इंडिया में ये अस्थमा के ट्रीटमेंट के अंदर ऑलरेडी जो है वो यूज़ होता आ रहा है, कि जिसका यहाँ पे हम देख सकते हैं कि नोवार्टिस का ये प्रोडक्ट देख सकते हैं Xolair 150 मिलीग्राम और लिखा है कि powder for solution for injection, और इसकी जो स्ट्रेंथ देख सकते हैं कि 150 मिलीग्राम जो है और उसके साथ वाटर फॉर इंजेक्शन भी जो है वो वायल के साथ जो है वो दिया जाता है।
सो, अब जान लेते हैं उसके ROUTE, कौन से ROUTE से ये इंजेक्शन जो है वो पेशेंट को दिया जाता है। तो यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन रहते हैं। एक रहता है ये सिंगल डोज प्रीफिल सिरिंज का, कि ऑलरेडी उसके अंदर ये मेडिकेशन फिल किए हुए थे, कि जैसे कि आप एंटीकोएगुलेंट्स के अंदर देखते कि लाइक एनोक्सापेरिन का इंजेक्शन है तो उसके भी ये सिंगल डोज के प्रीफिल सिरिंज अवेलेबल होती है। तो उसके दो ऑप्शन से आपके पास, एक है 75 five M G पर पॉइंट फाइव एम एल और दूसरा है 150 मिलीग्राम पर M L and one fifty M G दूसरा जो है वो वायल रहेगा कि 150 M G vial of lyophilised powder for reconstitution. तो उसके साथ जो है वो हम देख सकते हैं कि ये वायल रहता है और उसके साथ ये वाटर फॉर इंजेक्शन जो है भी दिया जाता है और ये सबक्यूटेनियस ROUTE से एडमिनिस्टर्ड किया जाता है। Both Xolair prefill syringe and lyophilized powder should be administered by health care professional only. ये खास समझिए कि ये मेडिकेशंस जो है वो सिर्फ और सिर्फ इमरजेंसी कंडीशन में ही यूज़ की जाती है कि जो हेल्थ केयर प्रोफेशनल उनको इमरजेंसी कंडीशन के अंदर यूज़ करते हैं। तो ऐसा नहीं कि कोई अस्थमा का पेशेंट है और डायरेक्टली वो बाजार में से उसको खरीद कर आए और सेल्फ मेडिकेशन करे, ऐसा जो है वो आप नहीं कर सकते। डायरेक्टली यूज़ करने से बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं और ये प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है ऑलरेडी के जिससे प्रॉपर मेडिकल सुपरविजन के अंडर में ही यूज़ करना होता है। So the injection may take five to ten seconds to administer. Do not administer more than one injection per site. ये भी खास ध्यान रखना होता है कि एक ही साइट पर एक से ज़्यादा इंजेक्शन को आप ना दें। हर जगह हर वक्त जब आप इंजेक्शन देते हैं पेशेंट को तो अलग अलग साइट्स पे उसको देना चाहिए। तो ये खास ध्यान रखने के सबक्यूटेनियस ROUTE और प्रॉपर जो प्रोफेशनल्स है, हेल्थ केयर प्रोफेशनल, उनके द्वारा ही ये इंजेक्शन जो है वो पेशेंट को देना रहेगा। फिर बात करें उसके डोजेस की, तो डोजेस के लिए Xolair की जो अपनी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर आप डोज जो है वो आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं पेशेंट्स के लिए। तो डोज कैलकुलेशन के लिए यहाँ पे ओमेलिजुमैब के अंदर क्या है, तो आपको कुछ डेटाज लेने होते हैं पेशेंट के, लाइक उसकी एज वगैरह क्या है, उसके बाद जानना होता है कि उसका वेट वगैरह कितना है, और तीसरा उसके बॉडी के अंदर Immunoglobulin E की जो सीरम आईजीई का लेवल कितना है। उसके बेसिस पे आप समझो कि ये वेबसाइट के जो Xolair का ही अपना खुद का वेबसाइट है ऑफिशियल, उसी के ऊपर आसानी से जो है वो डोज कैलकुलेट कर सकते हैं। तो देखो हमने यहाँ पे एक स्टेटिस्टिकली जस्ट ऐड किया था कि समझो कि पेशेंट की एज है ट्वेल्व ईयर या फिर उससे ज़्यादा यहाँ पे सिलेक्ट किया। पेशेंट का वेट समझो कि हम डालते हैं एटी किलोग्राम जितना, कि ये किलोग्राम हमने सिलेक्ट किया है, और फिर परसेंटेज जो सीरम आई इम्यूनोग्लोबुलिन का जो हम लेवल कहते हैं कि इंटरनेशनल यूनिट्स पर एम एल, सेम यूनिट में 140 समझो कि आप डालते कि जो समझो कि पेशेंट के रिपोर्ट में इतना आईजी वैल्यू मिल रहा है, और फिर फाइंड DOSE पे आप क्लिक करोगे तो नीचे वाला जो पेज है वो ओपन हो जाता है और तुरंत लिखा हुआ आएगा कि below is the appropriate dosing based on the patient's input की जो हमने इनपुट ऐड की है उसी के अकॉर्डिंग टू प्रॉपर आपको DOSE मिल गया। और यहाँ पे लिख दिया है कि फ्रीक्वेंसी फॉर वीक और DOSE देना है आपको 300 मिलीग्राम सबक्यूटेनियस से, मतलब कि एवरी फोर वीक आपको ये जो है वो इंजेक्शन पेशेंट को देना होगा। So usually administered Xolair 75 milligram to 375 milligram by subcutaneous injection every two और फोर वीक्स। तो ये खास समझिए कि ये इंजेक्शन ना ही डेली लेने हैं, वीकली लेने होते हैं कि एवरी टू वीक या फिर एवरी फोर वीक। तो डिपेंड ऑन पेशेंट कि जब ये आप अच्छे से कैलकुलेट करते हैं और इसके लिए जो मैंने यहाँ पे आपको दिखाया उसी तरह से प्रॉपर आप ये वाली जो वेबसाइट है उसके ऊपर जाके ये प्रॉपर ये जो डेटाज वगैरह ऐड करके proper dosing as well as frequency जो है वो कैलकुलेट कर सकते हैं पेशेंट के लिए। तो ऐसा नहीं कि आप डायरेक्टली ही इंजेक्शन दे दें, ज़रूरी होता है पेशेंट के एज को कंसिडर करना, साथों साथ पेशेंट का वेट कितना है, और तीसरी चीज़ ज़रूरी है कि उसके अंदर इम्यूनोग्लोबुलिन आईजीई का लेवल कितना है, और ये तीनों पैरामीटर को कंबाइन करने के बाद ही आप जो है वो उसकी फ्रीक्वेंसी और DOSE जो है वो कंसिडर कर पाएंगे। तो ये खास ध्यान रखें, DOSE में गलती नहीं करनी है ओमेलिजुमैब के अंदर। गलती क्यों नहीं करनी है तो वो हम आगे जानेंगे कि उसके साइड इफ़ेक्ट्स आपको जब जानना ज़रूरी है, उसके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस को जानना ज़रूरी है, और तीसरा सबसे इम्पोर्टेंट जो उसकी वार्निंग्स एंड प्रिकॉशंस आएगी वो भी हम जानेंगे। तो उससे पहले थोड़ा एक पॉइंट जान लेते हैं कि ओमेलिजुमैब काम कैसे करता है। तो इम्यूनोग्लोबुलिन ई जो है आईजीई, तो वो एंटीबॉडीज़ है कि जो हमारे इम्यून सिस्टम प्रोड्यूस करती है। यहाँ पे आप डिस्ट्रेस मत होना, अच्छे से ये वाले पॉइंट समझ लीजिए कि पहला पॉइंट जो है यहाँ पे मैंने आपको समझाया कि इस या कब से हम बात कर रहे हैं इम्यूनोग्लोबुलिन की। तो इम्यूनोग्लोबुलिन्स की जिसको आईजीई हम कहते हैं वो क्या है, तो immunoglobulins E R A antibodies, एक टाइप की एंटीबॉडीज है। कौन प्रोड्यूस करता है, तो हमारी इम्यून सिस्टम उसको प्रोड्यूस करती है। कब प्रोड्यूस करती है, तो जब आपको किसी भी तरह की एलर्जी होती है। If you have an allergy, your immune system over react to an allergen by producing the antibodies called immunoglobulin E. कि जब भी आप कोई एलर्जन के कांटेक्ट में आते हैं तो तुरंत आपका जो इम्यून सिस्टम है वो इम्यूनोग्लोबुलिन ई का प्रोडक्शन जो है वो स्टार्ट कर देगा।
This antibodies travel to the cell that release the chemical causing an allergic reaction. कि ऐसे सेल की जो हम मास्ट सेल्स वगैरह कहते हैं, तो वहाँ पे ये ट्रैवल करेंगे, या फिर जहाँ पे आपको इन्फेक्शन हुआ है वहाँ पे ये ट्रैवल करेंगे कि जहाँ पे एंटीजन्स या फिर जो एलर्जेंस की जो हम बात करते हैं वो एंटर हुए हैं वहाँ पे जाएंगे और ऐसे केमिकल्स रिलीज करेंगे कि जो एलर्जिक रिएक्शंस आपकी बॉडी के अंदर प्रोड्यूस करते हैं। तो यहाँ पे समझिए कि सबसे पहला पॉइंट वन है कि ये आपका नोज़ है और नोज़ के अंदर ये एलर्जेंस जो है वो आपके बॉडी के अंदर एंटर हो रहे हैं कि कोई वायरस है या फिर कोई एलर्जेंस जो भी है कि लाइक पेट डेंडर की जो हम बात करते हैं, डस्ट माइट्स वगैरह है और कॉकरोच डेब्रिस वगैरह है, इज ब्रेथ इन, कि कोई भी एलर्जन एक्स वाई जेड, बहुत सारे एलर्जेंस होते हैं कि जो हमने अस्थमा के लेक्चर में ऑलरेडी सीखा था। तो जो भी एलर्जन है कि जिससे कारण आपको एलर्जी हो सकती है, वो अस्थमा के जो अटैक होते हैं उसको ट्रिगर करने में हेल्प करते हैं, वो समझो कि आपके नज़ल ROUTE के थ्रू आपके बॉडी के अंदर एंटर हुए। तो जैसे ही ये एलर्जन आपके बॉडी के अंदर एंटर हुआ, तो अब जो सेकंड पॉइंट में जो लिखा है वो पढ़िए आप। तो in response to the body, in response to that allergen the body makes a substance called immunoglobulin E. कि जैसे अभी हमने प्रीवियस स्लाइड में भी देखा कि जैसे ही कोई एलर्जन आता है आपका बॉडी तुरंत Immunoglobulin E को प्रोड्यूस करना स्टार्ट कर देता है। अब क्या होता है आगे, वो तीसरे पॉइंट में आप समझो, the immunoglobulin attaches to the allergen and to the inflammatory cells and this release the substances that may cause inflammation in the airways. अब क्या होगा कि ये जो एलर्जेंस के साथ आपका ये Immunoglobulin E जो है वो बाइंड हो जाएगा, तो ये आईजी के साथ समझो कि ये एलर्जन और आईजी ये दोनों का कॉम्प्लेक्स बन जाएगा, जिसके कारण क्या होगा कि ये कॉम्प्लेक्स इन्फ्लेमेशन जो है वो फॉर्म करेगा इन्फ्लेमेटरी सेल के ऊपर, कि ऐसे सेल्स की जो इन्फ्लेमेशन होने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो अब क्या होगा, ये कॉम्प्लेक्स बनने के कारण आपका जो एयरवे है वहाँ पे इन्फ्लेमेशन प्रोड्यूस होना स्टार्ट हो जाएगा, कि जो हम नॉर्मल ब्रोंकाइस कहते हैं और जो ब्रोंक्यूल्स होते हैं कि ये जो नॉर्मल है उसके कंपेयर में फिर अस्थमेटिक अटैक के दौरान काफ़ी वो नैरो हो जाता है, जिसके कारण पर्सन को ब्रीथिंग करने में जो है वो डिफिकल्टी होती है। कि जो अंदर का जो ल्यूमेन होता है डायमीटर के, पहले समझो कि इस टाइप का डायमीटर था तो वो अंदर का डायमीटर सिर्फ इतना छोटा हो जाएगा, जिसके कारण एयर अच्छे से पास नहीं हो जाएगी और उसी के कारण क्या होता है कि जो अस्थमा का अटैक आता है। This inflammation can cause asthma symptom that can lead to an attack. कि जो नॉर्मल अस्थमा है तब तक तो सही है, बट ऐसे जब कंडीशन प्रोड्यूस होती है, एलर्जन जब आपके बॉडी के अंदर एंटर होते हैं तो वो अस्थमेटिक अटैक्स जो है वो प्रोड्यूस करते हैं किसी भी पर्सन के अंदर। तो यहाँ पे आप समझिए कि जो ओमेलिजुमेब है वो क्या है, आगे ही हमने जो सीखा तो एंटी आईजीई है, तो वो क्या करेगा, ये Immunoglobulin E को रोकेगा ये एलर्जन से बाइंड होने से, जिसके कारण ये इन्फ्लेमेटरी सेल जो इन्फ्लेमेशन प्रोड्यूस करते हैं वो इन्फ्लेमेशन ही नहीं होगा, और इन्फ्लेमेशन नहीं होगा तो एयरवेज जो है वो आपके नॉर्मल रहेंगे, और एयरवे नॉर्मल रहेंगे तो ब्रीथिंग जो है वो पेशेंट आसानी से कर पाएगा, और इस तरह से अस्थमा का इलाज हो जाएगा। Not only the asthma but ऐसे कोई भी कंडीशन कि जिसके कारण पेशेंट को ब्रीथिंग में डिफ़िकल्टी हो रही है, सांस लेने में डिफ़िकल्टी हो रही है, एयरवे नैरो हो गया है, तो सभी सिम्टम को ये ट्रीट करेगा। तो यहाँ पे इस तरह से होता है कि जब समझो कि हम बायोटेक्नोलॉजी के अंदर चले जाए, माइक्रोबायोलॉजी में चले जाए, तो ये जो इम्यूनोग्लोबुलिन्स का जो स्ट्रक्चर है वो इस तरह से होता है कि जो इंग्लिश में जो हम वाई लिखते हैं ऐसा होता है ये इम्यूनोग्लोबुलिन, और उसके अलग अलग रीजन्स होते हैं। यहाँ पे जो होता है उसका एंटीजन बाइंडिंग साइट कहा जाता है, नीचे जो है F C R I binding site कहा जाता है कि एफ सी आर आई क्या है, तो F C epsilon R I is the high affinity receptor, एक टाइप का रिसेप्टर है for the F C region of the immunoglobulin. कि जैसे जैसे कोई भी साइट के ऊपर जो रिसेप्टर होते हैं कि जो किसी भी सब्सटेंस को वहाँ पे बाइंड करने के लिए हेल्प करते हैं, कि जैसे कि यहाँ पे एफ ए बी फ्रेगमेंट आप देख सकते हैं, ये ऊपर की दो हैवी चेन्स की जो वी रीजन कहा जाता है कि वहाँ पे एंटीजन बाइंडिंग साइट्स होते हैं, उसी तरह से यहाँ पे F C epsilon R I binding site है कि जहाँ पे जो अलग अलग एंटीजन्स वगैरह बाइंड हो सकते हैं, आपके जो भी अस्थमा के लिए रिस्पॉन्सिबल, जो अस्थमेटिक अटैक के लिए रिस्पॉन्सिबल जो भी अलग अलग एलर्जेंस है वो वहाँ पे बाइंड हो सकते हैं। तो हमारा जो मेडिकेशंस क्या करता है, यहाँ पे जो बाइंडिंग होता है उसको इनहिबिट करवाता है, जिसके कारण आगे जाके जो जो मेडिएटर्स प्रोड्यूस नहीं होते कि जो इन्फ्लेमेशन करवाते हैं। So the high affinity IgE receptor also known as F C epsilon R I is the high affinity receptor for the Fc region of the immunoglobulin, an antibody isotype involved in the allergy disorder and parasite immunity. Allergy disorders के लिए ये के अंदर ये इन्वॉल्व होता है। सो, हमारा मेडिकेशन क्या करता है, यहाँ पे देखो कि चाहे आप ओमेलिजुमैब यूज़ कर रहे हैं साइड में खास आप डायग्राम पे ऊपर ध्यान रखना कि ये देखो इम्यूनोग्लोबुलिन है वो कहाँ पे जा रहा है, ये मास्ट सेल या फिर बेजोफिल के पास जा रहा है। ये उसके बाइंडिंग साइट हमने जो बात करी एफ सी ई आर आई। तो आपका जो मेडिकेशन है कि लिगेलिजुमैब है, ओमेलिजुमैब है या फिर क्विलिजुमैब, तो ये एंटी आई जी ई एंटीबॉडीज़ जो कहे जाते हैं वो क्या करेंगे, ये बाइंडिंग को जो है वो नहीं होने देंगे। कि यहाँ पे देखो ऑलरेडी ये जो क्रॉस किया हुआ है कि यहाँ पे बाइंडिंग नहीं होने देंगे, कि यहाँ पे जो बाइंडिंग साइट है यहाँ पे ये ओमेलिजुमैब जो है वो बाइंड नहीं होने देगा। ये बाइंडिंग नहीं होगा किसी भी एलर्जन का, कि ये एलर्जन है समझो, ये एलर्जन यहाँ पे आ रहा है बाइंडिंग होने के लिए, तो ये बाइंडिंग साइट जो है उसको इनहिबिट करता है। उसी तरह से ये anti inflammatory as well as antiviral activity आपको प्रोवाइड करता है। So it provide the anti inflammatory action and reduce the inflammation in respiratory tract. आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक में जहाँ पे भी ये इन्फ्लेमेशन हो रहा था वो रोकने का काम करेगा। And omalizumab binds to free immunoglobulin E which lowers the free immunoglobulin E level and cause Fc epsilon RI receptor on the basophil and mast cell to be down regulated. Simply एक ही कॉन्सेप्ट है कि आपका जो मेडिकेशन है वो इसके साथ जो है वो क्या करेगा, बाइंडिंग करेगा, जिसके कारण जो एलर्जेंस है वो इसके साथ आईजी के साथ बाइंड नहीं होंगे, और जो कॉम्प्लेक्स फिर आगे जाके फॉर्म होता है वो कॉम्प्लेक्स रिस्पॉन्सिबल बनता है इन्फ्लेमेशन के लिए। तो आईजीई जितने फ्री थे वो सभी के साथ ये मेडिकेशन अपना बॉन्डिंग कर लेते, जिसके कारण जो फ्री इम्यूनोग्लोबुलिन्स थे उनकी संख्या क्या हो जाएगी, धीरे धीरे रिड्यूस होते जाएंगी, और पेशेंट के अंदर जो इन्फ्लेमेशन के मेडिएटर्स जो इंक्रीज हुए थे वो आईजीई न होने के कारण काफ़ी कम हो जाएंगे। और धीरे धीरे जैसे जैसे ये मेडिकेशंस की हंड्रेड परसेंट इफेक्ट होती जाती है, सभी ये आईजीई जो फ्री थे वो बाइंड हो जाएंगे और इन्फ्लेमेशन जो है वो कम हो जाता है। So omalizumab neutralize the free immunoglobulin E in the circulation without activating the mast cell and inflammatory cell. कि मास्ट सेल को भी एक्टिवेट नहीं करेगा, इन्फ्लेमेटरी सेल को भी एक्टिवेट नहीं करेगा, जिसके कारण जो इन्फ्लेमेशन हो रहा था वो रोकेगा। जैसे आप कोई एंटासिड मेडिकेशन को देते हैं एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए, कि जो एसिड आगे जाके आपको प्रॉब्लम करता है एसिडिटी के अंदर, तो उसको न्यूट्रलाइज करते हैं एंटासिड मेडिकेशंस। उसी तरह से ये ओमेलिजुमैब Immunoglobulin E को न्यूट्रलाइज करता है कि जो आगे जाके रिस्पॉन्सिबल बनता है इन्फ्लेमेशन के लिए। तो इस तरह से ये मेडिकेशन अपना काम करती है। और अस्थमा के पेशेंट या फिर ऐसे कोई भी पेशेंट के जिसके अंदर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर इन्फ्लेमेशन होता है, जो ब्रोंक्यूल्स होते हैं या फिर पूरा रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर कंस्ट्रिक्शन हुआ है तो इन्फ्लेमेशन के कारण, तो उसको नॉर्मलाइज करने में जो है वो हेल्प करेगी। सो, उसके सेफ्टी इंफॉर्मेशन जानना जरूरी है कि जो कंपनी भी खास आपको वार्निंग्स देती है कि एनाफाइलेक्सिस कैन अकर्स, कि जब आप Xolair को यूज़ करते हैं ओमेलिजुमैब को, तो उसके कारण एनाफाइलेक्सिस शॉक हो सकता है पेशेंट के अंदर, कि जिसके अंदर क्या हो सकता है कि ये सिम्टम्स आप देखो बाजू में मैंने आपको दिखाए हैं। तो स्वॉलन आइज होना, कि आंखों के अंदर काफ़ी सूजन आ जाना, स्वॉलन लिप्स और टंग, आपके लिप्स काफ़ी स्वॉलन हो जाते हैं, मतलब कि लिप्स काफ़ी सूजन देखने को मिलेगी लिप्स के अंदर, टंग के अंदर सूजन देखने को मिलेगी। उसी तरह से वीजिंग कफ और डिफ़िकल्टी इन गेटिंग एयर, फिर हाइव्स डेवलप हो सकते हैं इस तरह से आपके स्किन के लेयर्स के ऊपर, एब्डोमिनल पेन हो सकता है, वॉमिटिंग, या फिर हार्ट रेट जो है वो आपके इंक्रीज हो सकते हैं, फिर कन्फ्यूज़न, हेडेक और लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस। तो ज़रूरी है कि पेशेंट को पहले लोअर DOSE दिया जाए। लोअर DOSE से समझो कि उसको आपको लगता है कि कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं हो रहे हैं तो ही जो है वो आप आगे उसकी ट्रीटमेंट ओमेलिजुमैब से करते हैं, वरना एनाफाइलेक्सिस शॉक के कारण उसकी कंडीशन जो है वो और ज़्यादा ख़राब हो सकती है। उसी के कारण जो प्रॉपर प्रिवेंशन के साथ ही उसको यूज़ किया जाता है, साथों साथ प्रिकॉशंस। तो use with proper precautions and anaphylaxis presenting as a bronchospasm, hypotension, syncope, urticaria and or angioedema of the throat or tongue has been reported to occur after administration of Xolair। कि जैसे हमने यहाँ पे ये डायग्राम के अंदर जो सिम्टम्स देखे उसी की यहाँ पे बात की है कि ये जो हमने सिम्टम्स यहाँ पे आपको समझाए, ये सब सिम्टम्स डेवलप रिपोर्ट किए गए हैं ऑलरेडी Xolair के यूज़ करने के बाद। तो प्रॉपर प्रिकॉशंस रखना ज़रूरी है कि पेशेंट की कंडीशन कैसी है और उसको समझे कि ऑलरेडी ये टाइप के प्रॉब्लम है तो उस वक्त ये मेडिकेशन देना सही नहीं रहेगा कि ऑलरेडी पेशेंट का एब्डोमिनल पेन जैसा है, हार्ट रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, ऑलरेडी उसके बॉडी के अंदर और ज़्यादा ऐसा इन्फ्लेमेशन है, तो उस वक्त आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि ये मेडिकेशन उसको प्रॉपर सेफ्टी के साथ ही आप यूज़ करें। तो उसके SIDE EFFECT आप देखो कि SIDE EFFECT आप देखोगे कि जब किसी इंजेक्शन उसको सबक्यूटेनियसली दिया जाता है तो at the site, injection site की जिस साइट पे आपने इंजेक्शन दिया है सबक्यूटेनियस से, तो वहाँ पे क्या SIDE EFFECT होते हैं, तो पेशेंट को एक तो ब्लीडिंग होती है कि जो साइड पे आपने इंजेक्शन दिया है वहाँ पे ब्लीडिंग हो सकता है, ब्लिस्टरिंग जैसा हो सकता है, साथों साथ बर्निंग हो सकती है, कोल्डनेस हो सकता है, डिसकलरेशन हो सकता है स्किन का, फीलिंग ऑफ प्रेशर हाइव्स जो हमने बात की, इन्फेक्शन जैसा हो सकता है, इन्फ्लेमेशन हो सकता है, ईचिंग हो सकती है, लम्प्स जैसा हो सकता है, नंबनेस हो सकती है वहाँ पे जो साइड पे आपने इंजेक्शन दिया है, पेन हो सकता है, rashes, redness, scarring, soreness, stinging, swelling, tenderness, ये सब हो सकते हैं at the site of injection. तो ये खास ज़रूरी है कि इंजेक्शन देने के बाद प्रॉपर जो है वो पेशेंट की केयर की जाए। फिर टिंगलिंग होता है, अल्सरेशन भी हो सकता है ओमेलिजुमैब के साइट ऑफ इंजेक्शन के ऊपर। फिर बात करें उसके अदर साइड इफ़ेक्ट्स की, तो बॉडी एचेज और पेन, बॉडी के अंदर पेन होना, कोल्ड, कंजेशन, ड्राइनेस और सोरनेस ऑफ द थ्रोट, कि जो हम बात करते हैं कि गला सूखता है पेशेंट का कई बार कुछ मेडिकेशंस देने के बाद, तो ये SIDE EFFECT OMALIZUMAB में डेवलप हो सकती है। हेडेक हो सकता है, लेग पेन, पेन और tenderness around the eyes and cheek bones, stuffy और रनी नोज ये हो सकता है, और वॉइस चेंजेस के जो हॉर्सनेस वगैरह जो हम कहते हैं कि वॉइस चेंज हो जाना थोड़ा बहुत, तो ये सब साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलते हैं ओमेलिजुमैब के यूज़ करने के बाद। Who should not take the Xolair, किसको ये इंजेक्शन नहीं लेना चाहिए? तो सबसे पहले देखिए कि infection cause by more than one type of worm, एक या एक से ज़्यादा वॉर्म्स के कारण हुआ किसी को इन्फेक्शन है, कैंसर या फिर मेलिग्नेंसी है, increase in eosinophils in the blood, blood के अंदर इओसिनोफिल्स ज़्यादा है, inflammation of the blood vessels and increase in cardiovascular event, कि जिसको हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम है, ब्लड वेसल्स का इन्फ्लेमेशन है, इओसिनोफिल्स काफ़ी इंक्रीज हो गए हैं ब्लड के अंदर, कैंसर या फिर मेलिग्नेंसी का पेशेंट है और एक या एक से ज़्यादा वॉर्म्स के कारण इन्फेक्शन हुआ है, उनको ये जो है वो नहीं देना चाहिए। Should not take, not take खास ध्यान रखिए। तो जब भी आप इस टाइप के वीडियो लेक्चर्स देखते तो ज़रूरी है कि उसको प्रॉपर स्टडी करें, ऐसा नहीं कि आप थोड़ा बहुत देख के वीडियो को स्किप करके कोई नया वीडियो देखे, बट ज़रूरी है कॉन्ट्रा इंडिकेशंस खास समझना, बिकॉज एक समय समझो कि आप यूज़ नहीं करते तो चलेगा, बट गलती से यूज़ कर लिया कॉन्ट्रा इंडिकेशंस कंडीशंस के अंदर, तो उससे कारण पेशेंट का काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं आगे जाके। तो ये ज़रूरी है कि प्रॉपर नॉलेज लिया जाए किसी भी इस टाइप के इंफॉर्मेटिव वीडियो लेक्चर्स का। So thank you for attending this video lecture. अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगती है तो ज़रूर से शेयर करिए। PHARMAROCKS के लेक्चर्स नोट आपको PHARMAROCKS की ऐप ऊपर मिल जाएंगे। Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, ये वाला व्हाट्सएप HELPLINE नंबर है PHARMAROCKS का। You can also use our app PHARMAROCKS. Android user है तो Android ऐप डाउनलोड करें, iPhone यूज़ करते तो ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएंगी और वहाँ पे आप एक्सेस कर सकते हैं study material, test series and video lectures को। So good luck and all the best.